चुनाव हारे तब तो दिक्कत थी ही, लेकिन जब चुनाव जीत गए हैं तब भी समस्या है। ये आलम है इस समय Congress का, जिनको कि समझ में नहीं आ रहा है कर्नाटका की सीएम की गद्दी पर आखिर किसको बिठाया जाए। शिवकुमार जिन्होंने कि ग्राउंड वर्क किया है उनके लिए काफी स्ट्रांग लॉबी दिखाई दे रही है, लेकिन उसके बावजूद भी Congress की आला कमान जो कि समझ में नहीं आ रही है कौन है, मतलब मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, rahul gandhi, आखिर कौन है जो इस बात का डिसीजन फाइनल लेंगे कि भैया सीएम कौन बनेगा। दरअसल सोनिया गांधी, rahul gandhi का नाम मैंने इसलिए लिया क्योंकि Congress के अध्यक्ष इस समय मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, लेकिन जब डिसीजन मेकिंग की बारी आई तो बात सामने आती कि भैया राय मशवरा जो है rahul gandhi और सोनिया गांधी से भी लिया जाएगा। खैर, ऐसा लगता है कि यहाँ पर राजस्थान की गलती एक बार फिर से दोहराई जा सकती है, जहां पर कि गहलोत और सचिन पायलट की जो लड़ाई है वो हम पिछले करीब 3-4 साल से देख ही रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ राजस्थान तक ही सीमित है, पंजाब में भी कुछ ऐसे समीकरण बने थे जब चन्नी जी को मुख्यमंत्री बना दिया गया था, जबकि मेहनत नवजोत सिंह सिद्धू ने करी थी। खैर, if and but में अगर हम उलझेंगे तो बात यूं ही लंबी खिंच जाएगी। अब यहां पर कर्नाटका में इस समय जो स्कैम चल रहा है उसको समझना बहुत जरूरी है, लेकिन कर्नाटका के स्कैम को समझने से पहले जरा जान लेते हैं MBA Chaiwala ने किस प्रकार से अपने आप को ही गर्त में गिरा दिया है। इस वीडियो में मैंने उसकी पूरी कहानी को एक्सप्लेन किया है फैक्ट्स के साथ में। अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो जाके जरूर देखिएगा, और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी इस वीडियो का लिंक प्रोवाइडेड। 2024 के अगर हम आम चुनाव से पहले की बात करें तो करीब करीब 224 सीटों में से 135 सीटें जीतकर भले ही मृत्युशैया पर पड़ी Congress ने संजीवनी हासिल कर ली हो, मगर एक सवाल जो अब भी तमाम पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स के सामने है वो ये है कि कर्नाटका का अगला मुख्यमंत्री आखिर कौन होगा। चुनाव के ठीक बाद में कर्नाटका के अगले मुख्यमंत्री को लेकर सस्पेंस बढ़ने के साथ ही Congress के वरिष्ठ नेताओं सिद्धरमैया और dk Shivakumar के बीच सत्ता के बंटवारे को लेकर दरार पैदा हो चुकी है। बताते चले कि तमाम तरह के विवाद के बीच पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धरमैया ने सत्ता साझाकरण का फॉर्मूला पेश किया था। सिद्धरमैया के द्वारा कहा गया था कि उनकी उम्र बढ़ रही है, वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं और कम से कम अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव तक Congress सरकार को चलाना चाहते हैं। हालांकि dk Shivakumar ने सत्ता साझाकरण के फॉर्मूले को खारिज कर दिया और राजस्थान और छत्तीसगढ़ में मामलों का हवाला दे दिया। ध्यान रहे, छत्तीसगढ़ में कुर्सी के चक्कर में जहां मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और TS Singh Deo के बीच रार देखने को मिल रही है, तो वहीं राजस्थान में कुर्सी की जो लड़ाई सीएम अशोक गहलोत और डिप्टी सीएम सचिन पायलट के बीच जारी है, वो किसी परिचय की मोहताज नहीं है। जिक्र यहां पर कर्नाटका और वहां Congress पार्टी द्वारा मुख्यमंत्री के चयन का हुआ है, तो बताते चलें कि दोनों ही वरिष्ठ नेताओं dk Shivakumar और सिद्धरमैया के बीच में जैसा गतिरोध चल रहा है उससे Congress पार्टी और rahul gandhi को मुसीबत में डाल दिया है। पार्टी आलाकमान इस बात को लेकर दुविधा में है कि अगर dk Shivakumar को Congress विधायक दल का नेता चुना जाता है तो सिद्धरमैया को आखिर कैसे समायोजित किया जाएगा। कर्नाटका की सियासत को समझने वाले इस बात पर बल दे रहे हैं कि मुख्यमंत्री पद के लिए dk Shivakumar की दावेदारी इसलिए भी पक्की है क्योंकि उन्होंने पिछले 3 सालों में पार्टी को फर्श से उठाकर अर्श पर पहुंचाया है, ठीक वैसा ही जैसा कि सचिन पायलट ने राजस्थान में किया था।
कहा तो यह भी जा रहा है कि कर्नाटका में Congress आज सरकार बनाने की पोजीशन पर पहुंची है तो इसकी एकमात्र वजह है वो मेहनत जो गुजरे सालों में dk Shivakumar ने करी है। ठीक वैसे ही जैसे कि सचिन पायलट ने करी थी, और जब मेहनत रंग ले आई तो अशोक गहलोत सेंटर की पॉलिटिक्स को छोड़कर अपने स्टेट में आ गए। अब अगर dk Shivakumar को मुख्यमंत्री पद से वंचित किया जाता है तो इससे पार्टी कार्यकर्ताओं को एक गलत मैसेज जा सकता है, क्योंकि एक ऐसी कहानी बनाई गई है जिसमें कहा गया है कि पार्टी हमेशा अपने वफादारों के साथ है और जो भी फैसला पार्टी द्वारा लिया जाता है वो वफादारों को ध्यान में रखकर ही लिया जाता है। चूंकि अभी dk Shivakumar और सिद्धरामैया को लेकर फैसला आना है, इसलिए सबकी नजर हाई कमान पर टिकी हुई है। फिर चाहे वो जनता हो या फिर पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स, सभी ये जानते हैं, आतुर हैं कि क्या पार्टी dk Shivakumar को उनकी वफादारी का फल देगी या फिर एक बार फिर सिद्धू मैजिक चलेगा और सिद्धरामैया मुख्यमंत्री बनने में कामयाब हो जाएंगे। पैसे से बेहद मजबूत होने के अलावा dk Shivakumar वोक्कालिगा समुदाय से आने वाले एक बड़े नेता भी हैं, जिनकी विधायकों में मजबूत पकड़ है। dk Shivakumar के बारे में एक रोचक तथ्य यह भी है कि उन्हें एक ट्रबल शूटर के रूप में भी जाना जाता है। ध्यान रहे, केपीसीसी की अपनी अध्यक्षता में उन्होंने पहली बार अपनी पार्टी को सबसे ज्यादा सीटों पर जीत हासिल करवाई। चूंकि हाई कमान के बीच भी dk Shivakumar एक बड़े चेहरे के रूप में देखे जाते हैं, इसलिए पूरी पॉसिबिलिटी है कि पार्टी मुख्यमंत्री का भार उनके कंधों पर डालेगी। वहीं तमाम कयासों के बीच dk Shivakumar media से मुखातिब हुए और अपने को वन मैन आर्मी बताते हुए इस बात पर बल दिया कि मुख्यमंत्री पद पर उनकी दावेदारी इसलिए है क्योंकि उनके अकेले की बदौलत कर्नाटका में Congress 135 सीट जीतने में कामयाब हुई। अब देखिए, dk Shivakumar भले ही विधायकों के बीच में लोकप्रिय हों, लेकिन जब हम कर्नाटका चुनाव और फिर आए नतीजों को जनता के परिदृश्य में देखें तो कर्नाटका में सिद्धरामैया जनता के बीच में खासे लोकप्रिय हैं। जनता के बीच सिद्धरामैया क्यों पसंद किए जाते हैं, यह भी एक बड़ा सवाल है। तो इसकी वजह भी कम दिलचस्प नहीं है। दरअसल सिद्धरामैया अहिंदा के प्रचारक हैं, और बताते चलें कि अहिंदा में माइनॉरिटी, पिछड़ा वर्ग और SC ST में शामिल है और इस बार के चुनाव में इस वर्ग का पूरा वोट Congress को गया है। बात बढ़े उससे पहले कर्नाटका के परिदृश्य में हमें इस बात को भी समझना होगा कि भले ही dk Shivakumar को समर्पित फॉलोअर्स हों, लेकिन जब बात एक राज्य के रूप में कर्नाटका की आती है तो सिद्धरामैया के फॉलोअर्स पूरे राज्य में, जो सिद्धरामैया को मुख्यमंत्री के रूप में ही देखना चाहते हैं। dk Shivakumar जहां केवल पुराने मैसूर क्षेत्र जैसे कि रामनगर, कनकपुरा तथा सीमित हैं, तो वहीं जब हम सिद्धरामैया को देखते हैं तो उनकी पकड़ कोस्टल कर्नाटका के अलावा उन हिस्सों में भी है जो कर्नाटका को महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश से जोड़ते हैं। आखिरी सवाल आता है कि क्यों पार्टी सिद्धरामैया के पक्ष में ले सकती है फैसला। तो देखिए, इस बात में कोई शक नहीं है कि कर्नाटका में मोदी मैजिक अपना जलवा बिखेरने में नाकाम रहा है। ऐसे में आज नहीं तो कल भाजपा अपनी इस बेइज्जती का बदला जरूर लेगी। और क्योंकि dk Shivakumar पर पहले ही ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग केस के तहत अपना शिकंजा कसा हुआ है, उनकी गिरफ्तारी किसी भी क्षण हो सकती है। इसलिए अगर हाई कमान dk Shivakumar की जगह सिद्धरामैया को तरजीह देता है तो अपने को बड़े संकट से बचाना पड़ेगा और इसके लिए Congress को कहीं ना कहीं अभी से तैयारी करनी पड़ेगी, जो कि वो करती हुई दिखलाई भी पड़ रही। क्या कहना है आपका इस बारे में, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।